आज से लगभग दो साल पहले ही भारत ने अपना पहला स्वदेशी Aircraft INS Vikrant का ट्रायल स्टार्ट किया था और पिछले साल सितंबर में इंडियन नेवी ने इसे अपने अंदर शामिल भी कर लिया। अब इसे बनाने की जो कॉस्ट थी वो भी लगभग साढ़े तीन बिलियन डॉलर आई थी, जिसके बाद भारत के पास दो Aircraft carrier हो चुके हैं। अब आप भी ये सब सोच रहे होंगे कि आखिर ये सब मैं बात आपको क्यों बता रहा हूँ। तो दरअसल आने वाले समय के अंदर जिस भी देश की जो नेवी होगी वही इस दुनिया को कंट्रोल करने वाला है। इसलिए पिछले कुछ दशकों से चाइना ने अपनी नेवी को कई गुना ज्यादा बढ़ा दिया है। अभी ये लोग अपनी आर्मी के अंदर तो काफी ज्यादा कमी ला रहे हैं और नेवी को नए नए अत्याधुनिक हथियार देते जा रहे हैं ताकि चाइना साउथ चाइना सी और इंडियन ओशियन पर अपना दबदबा बढ़ा सके। लेकिन भारत ने चीन के बराबर टक्कर देने के लिए अपने तीसरे युद्धपोत पर भी काम करना शुरू कर दिया है। अब रिपोर्ट्स के मुताबिक भारत सरकार ने लगभग पांच बिलियन डॉलर यानी कि चालीस हजार करोड़ रुपए खर्च करके अपने तीसरे Aircraft को अप्रूवल दे दिया है और वो इसे खुद इंडिजीनियस ही बनाने वाली है। अब वैसे तो हमारे पास दो Aircraft carrier पहले से हैं, एक तो जो भारत ने 2008 में रशिया से खरीदा था 2.8 बिलियन डॉलर का, जो कि अब काफी ज्यादा आउटडेटेड भी हो चुका है, और दूसरा तो मैं आपको बता ही चुका हूं पिछले साल इंडियन नेवी में ज्वाइन हो चुका है। अब हाल ही में इंडियन ओशन के अंदर चाइना की जो घुसपैठ है वो काफी ज्यादा बढ़ती जा रही है और इसे लेकर सरकार भी काफी ज्यादा प्रेशर फील करती है और इसी चीज का जवाब देने के लिए भारत ने इतना बड़ा कदम उठाया है। अब इस Aircraft का जो साइज है वो हमारे INS Vikrant से तो काफी ज्यादा बड़ा ही होने वाला है, क्योंकि जो हमारे INS Vikrant का साइज था वो 262 मीटर है, जिसमें 1700 से ज्यादा क्रू मेंबर रहने वाले हैं। तो आप इसे एक चलता फिरता गांव भी कह सकते हैं। अब दुनिया के अंदर कुछ ही ऐसे गिने चुने देश हैं जिनके पास Aircraft कैरियर्स हैं और एक से ज्यादा Aircraft वाले देश तो केवल पांच ही हैं। अब आप टोटल कंट्रीज को देखोगे जिनके पास Aircraft कैरियर्स हैं तो वो केवल गिनती के आठ देश ही हैं। अगर आप यूएसए को देखोगे तो इनके पास ग्यारह Aircraft कैरियर्स हैं और इन लोगों को जरूरत भी है क्योंकि ये लोग दुनिया का जो ठेका उठाते फिरते हैं और इन्हें रशिया और चाइना इन दोनों को भी counter करके रखना होता है। अब अगर हम भारत की बात करें तो उन्हें चाइना से टक्कर लेने के लिए कम से कम पांच Aircraft कैरियर्स तो होने ही चाहिए, क्योंकि चीन के पास अभी के समय में तीन Aircraft carrier है और ये लोग अगले साल तक अपने फोर्थ Aircraft carrier का ट्रायल भी स्टार्ट कर देंगे और 2030 तक इनके पास छह से सात Aircraft carrier हो जाएंगे। तो भारत को भी इन्हें टक्कर देनी पड़ेगी जल्द से जल्द। तो आप क्या सोचते हैं, क्या भारत को अपने तीसरे युद्धपोत पर चालीस हजार करोड़ रुपए खर्च करने चाहिए या फिर नहीं? कमेंट में जरूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।